दोस्तों ट्रैवल करते समय आपको एक चीज़ की ज़रूरत पड़ जाती है, जब आप स्टेशन पे पहुंचते हो और समय से पहले आपको कहीं जाना होता है तो समय ज़्यादा हो जाता है। उस समय जो आपको एक होटल की ज़रूरत पड़ती है, जिस होटल का बजट बहुत ज़्यादा हो जाता है कभी-कभी स्टेशन के बाहर, जिसमें लॉज भी लेते हो तो भी आपको बजट से ऊपर हो जाता है। तो ऐसे में आज मैं आपको irctc के ज़रिए एक ऐसी जो है जानकारी देने वाला हूँ कि कैसे आप जो है कम बजट में मात्र 100-200 रुपए के अंदर retiring room बुक कर सकते हो 24 घंटे के लिए। अगर आप सिंगल है तो भी कर सकते हो, डबल रहेंगे तो भी कर सकते हो। आपको डबल बेड की यहाँ पे मिलेगी, ट्वेंटी फोर आवर्स के लिए रहेगी और मात्र जो है सौ से डेढ़ सौ के अंदर, दो सौ के अंदर ही आपको यहाँ पे रूम मिलने वाला है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको करना क्या है कि एक ब्राउज़र को ओपन कर लेना है, irctc retiring room वहाँ पे सर्च कर लेनी है। जैसे ही आप irctc retiring को यहाँ पे चूज़ करते हो, वहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको लॉगिन का ऑप्शन दिखाई देता है। एंड then जैसे लॉगिन का ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपको दो ऑप्शन यहाँ पे मिलता है, एक irctc login and guest user login. तो आपको दोनों में से किसी एक को चूज़ कर लेना है। उसके बाद यूज़र आईडी एंड पासवर्ड डाल के आपको सिंपली लॉगिन हो जाना है। जैसे हम यहाँ पे लॉगिन होते हैं दोस्तों, उससे पहले आप जो है अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। वीडियो लास्ट तक देखने के बाद जो है चैनल दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर देना लाइक करके। उसके बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन आता है पीएनआर का, ठीक है। जैसे आप लॉगिन हो जाते हो यहाँ पे आपको इंटर पीएनआर नंबर देना होता है। आपकी टिकट का पीएनआर नंबर इंटर करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना होता है कि जो डेस्टिनेशन है वहाँ पे रूम अवेलेबल है कि नहीं है। उसके बाद आप यहाँ पे सोर्स डेस्टिनेशन और यहाँ पे चूज़ करेंगे। उसके बाद आपको डेट चूज़ करना है, कब आप चेक इन कर रहे हो, कब आप चेकआउट करना है। वो करने के बाद आप चेक अवेलेबिलिटी पे करना है। ध्यान रहे यहाँ पे बेड टाइप में डबल ही डालना, कभी-कभी एसी और सिंगल डालोगे तो नहीं आता है। तो ऐसे में तीनों ऑप्शन का चूज़ कर लेना, बट मैं रिकमेंड करूंगा मेरे ऑप्शन में यहाँ पे मैंने डबल किया तब जाके मुझे अवेलेबिलिटी मिली थी, अदरवाइज़ नहीं मिल रही थी। उसके बाद यहाँ पे नीचे पैसेंजर पे सेलेक्ट करने के बाद आपको चेक अवेलेबिलिटी करना है। जैसे ही आप चेक अवेलेबिलिटी करते हो उसके बाद ही आपको यहाँ पे दिखाई देगा कि यहाँ पे रूम है कि नहीं है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान देनी है। यहाँ पे एसी स्टेटस वगैरह जो भी है वो इसे ऑल पे रहने देना। तो यहाँ पे हम मुझे जो है दो स्लॉट में मिल चुका है। नॉन एसी रूम जो है यहाँ पे मुझे दिख रहा है ट्वेंटी फोर आवर्स के लिए, जो कि यहाँ पे चेकिंग डेट है जो सुबह की और एक शाम की, यानी कि सुबह में आठ बजे की है बारह तारीख, एंड जो है इवनिंग में बीस बजे यानी कि शाम को आठ बजे की है। तो आठ बजे से कल दूसरे दिन शाम को आठ बजे चेकआउट कर सकते हैं। और अमाउंट है मात्र वन सिक्सटी थ्री रुपीज़। जी हाँ, आप भी सोच रहे हो कि क्या गजब का है यार, वाकई में आप अगर बाहर कंपेयर करोगे तो पाँच सौ छः सौ में मिलने वाला चीज़, आठ सौ में मिलने वाला चीज़ मात्र वन सिक्सटी थ्री रुपीज़ में मिल रहा है। उसके बाद आपको अवेलेबिलिटी के बाद आगे प्रोसीड करने के बाद आपका यहाँ पे कुछ बेसिक पर्सनल डिटेल डालनी है, जैसे कि आपका नेम वगैरह, ईमेल आईडी वगैरह हो गया। उसके बाद जो है email ID, phone number automatic आता है, उसको आप करेक्ट कर सकते हो। एंड यहाँ पे आपको एड्रेस फिल करना है एज पर आपके डॉक्यूमेंट्स के हिसाब से। एक डॉक्यूमेंट यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा, कोई भी डॉक्यूमेंट यहाँ पे आपको उसका नंबर देना होगा। उसके बाद यहाँ पे रिजर्वेशन डिटेल के आगे जो है आपको दिखाई देगा प्रोसीड करना है। प्रोसीड के बाद मेक पेमेंट का ऑप्शन आएगा, आपको मेक पेमेंट के ऑप्शन पे रिव्यू करना है। यहाँ पे देख सकते हो इंक्लूडिंग चार्जेस वगैरह वन सिक्सटी सेवन रुपीज़ मुझे पे करना है ट्वेंटी फोर आवर्स के लिए, वो भी डबल बेड का, ठीक है।
तो यहाँ पे पेमेंट मोड चूज़ किया मैंने, यूपीआई का ऑप्शन है, आपके पास बहुत सारे मल्टीपल ऑप्शन है, चूज़ कर सकते हो। मैंने यहाँ पे पेमेंट कर दिया है। पेमेंट करने के बाद आप देख सकते हो कि पेमेंट हो रहा है हमारा, और जैसे ही पेमेंट हुआ यहाँ पे हमारा booking हो चुका है। लेकिन यहाँ पे तुरंत booking होने के बाद जो है ये कंफर्म नहीं होता है, इसको जो है पाँच से छः मिनट नहीं तो विद इन टेन मिनट्स टाइम लगते हैं अमाउंट को सेटल होने में, और उसके बाद स्टेटस का स्टेटस जो है कन्वर्ट होने में। तो अभी फ़िलहाल हमारा स्टेटस दिखा रहा है कि not बुकेट, ठीक है, लेकिन अमाउंट हमारा कट चुका है। फिर हम जाएंगे अपने my account के ऑप्शन पे, जो कि राइट में दिखता है आपका। My account में जब आप सर्च करोगे तो वहाँ पे बुकिंग हिस्ट्री का एक ऑप्शन दिखाता है। उस बुकिंग में हिस्ट्री में जब मैं गया तो यहाँ पे दिखा रहा है your ticket is under process, तो घबराना नहीं है। अब देखिए जस्ट मुझे जो है एक मैसेज आ गया कि your are are booking यानी कि retiring room booking confirm, यानी कि कंफर्म हो गया विद इन फाइव मिनट में। अब मैं बुकिंग हिस्ट्री में अपने अकाउंट में जाके देखता हूँ तो यहाँ पे स्टेटस जो है हमें कंफर्म दिखाई दे रहा है। उसके बाद आपको प्रिंट ऑप्शन दिखाई देगा, यहाँ पे प्रिंट कर सकते हो, कैंसिल करना है तो कैंसिल भी कर सकते हो। तो प्रिंट के ऑप्शन में मैंने कर लिया। उसके बाद मेरी ट्रेन पहुँच गई है डेस्टिनेशन पे, जहाँ पे मुझे retiring room लेके मुझे स्टे करना है। उसके बाद मैंने यहाँ पे क्वेरी की है, इंक्वायरी पूछताछ केंद्र पे, तो वहाँ पे मुझे पता चला अब जाना है आपको यहाँ से स्टेशन मास्टर के पास, जो कि ये पहले से ही बुक करना होता है। स्टेशन मास्टर के पास जब मैं गया तो उन्होंने क्वेश्चन किया कि क्या आपने booking की है, तो मैंने booking किया था और मैंने जो है ईमेल आईडी पे booking की आईडी मैंने दिखा दी। उसके बाद मुझे चाबी मिला और ये रूम आपका फ़ोटो देख सकते हो कि हमें रूम भी कुछ इस तरह का मिला, जो कि एज ए कंपेयर जो है बाहर के लॉ से बहुत ही अच्छा था। मात्र वन सिक्सटी सेवन रुपीज़ में मुझे ट्वेंटी फोर आवर्स के लिए मिल गया। एंड दोस्तों thanks for watching and video को लाइक कर देना और उसके बाद वीडियो लाइक करने के बाद दूसरों तक शेयर ज़रूर कर देना। कुछ भी डाउट रहेगा तो कमेंट करना। मिलते हैं एक और वीडियो के साथ में, तब तक के लिए देखते रहिए हमारे चैनल को और मिलते हैं एक और वीडियो के साथ में।